दुश्मन मुलकों की साज़िश से जोड़ी बड़ी खबरों के लिए देखते हैं दुश्मन शीन पार्क टॉप नाइ सेना प्रमुक जनर्र पनोच पांडे ने कहा है कि LOC और LAC पर हालात नियंतरण में हैं LAC पर हम बहुत जादा मजबूत इस्तिदी में हैं और हम किसी भी चुनोती से निपटने के लिए तया हैं आर्मी चीफ ने परियाप मातरा में हतियार मोहिया कराने के लिए सरकार को धन्यवाद कहा सेना प्रमुक ने कहा कि पाकिस्तान के तरफ से जम्मू और पंजाब में अंतररास्ट्य सीमा शेत्र में ड्रोन के मात्यम से हतियार और ड्रत की तसक्री की कोशिश की जा रही है एसी गति विद्यो पर लगाम लगाने के लिए काउंटर ड्रोन जैमर और अन उपकरण लगाए गए है LAC पे तनाव के बीच विदेश मंत्री S. जैशंकर का बड़ा बयान सामने आया है जैशंकर ने कहा है कि चींज यथा इस्तिती बदलने की कोशिश कर रहा है मुश्किल हालात में हमारी तैयारी मजबूत है कोविट के दौरान भी सेना ने करारा जवाब दिया एलेसी पर चीन के ड्रोन प्लान का बड़ा खुलासा हुआ है PLA ने एलेसी पर आग फेकने वाला ड्रोन तैनात किया है ये ड्रोन ग्लेशियर को भी पिगला सकता है चैनीज मीडिया ने ड्रोन अटैक का वीडियो जारी किया चीन ने एक साथ 14 सेटलाइट लॉंच किये है चीन ने उत्तर चीन चे शायंग प्रांद के तायोंग सेटलाइट लॉंच सेंटर से 14 ने सेटलाइटों को ले जाने वाला एक लॉंच मार्च 2D रॉकेट है साथ चैना सी में चीन अपनी ताकत बढ़ाने में जुड़ गया है चीन के शेंडॉंग एरक्राफ्ट केरियर फांडेशन ने साथ चैना सी में एक ड्रिल किया है जिसमें देश का बना पहला विमान वाहक पोट को उतारा गया है पाकिस्तान के शहबाज सरीफ सरकार का जाना तै माना जा रहा है इमरान खान ने अविश्वास प्रस्ता पेश करने का एलान कर दिया है अगर MQM ने शहबाज सरीफ का साथ छोड़ दिया तो सरकार गिरना तै है पाकिस्तान मीडिया ने पहली बार भारत की खुल कर तारिफ की है पाकिस्तान मीडिया ने भारत को एक ताकतवर देश बताते हुए भारत के पक्चिन्नों पर दूसरे देशों को चलने की बात कही है ये भारत की बहतरीन डिप्लोमैसी का एक हिस्सा है